आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले है सेंट्रा निली प्रोल 10.26 टका जो ओडिफुम में आती है सेंट्रा निली प्रोल का हमारी फसलों में क्या काम करती है कौन-कौन से डिजिट को कंट्रोल करती है कौन-कौन से इंस्टेक्ट को कंट्रोल करता है और कैसा उसका रिजल्ट है उसी के बारे में बात करेंगे अगर आप हमारे वीडियो में नए हो तो हमारे चैनल को दिल से एक सस्क्राइब और एक लाइक करते हैं जो आपको सेंत्रा नीली प्रोल 10.26 जो ओबी फोम में आती है FMC की बेनविया इंशिक्टिक साइट आपको दे रही है यह फार्मूला तो आप FMC की बेनविया साइट का भी स्प्रे कर सकते है या फिर जो जिस कमटनी की भी सेंत्रा नीली प्रोल 10.26 तका में दे रही है उसको आप स्प्रे कर सकते है तो हम यही बात करने वाले है इसका क्या काम करती है जो बेनविया इंसेक्टिक साइड आती है उसको हम बेगन, खीरा, टमाटर, मीर्ज, अंगूर, करेला, बंदगोबी, भिंडी, सिमला, होर सोयाबीन, गवार, तर्बूज जेसी क्रोप पर छिटकाव कर सकते है इसके अलावा आप अनार, फल, फलकार, फसल पर स्प्रे कर सकते हैं तो आईए बात करते हैं कौन-कौन से इंसेक्ट को कंट्रोल करती है विस्तार से जानते हैं यह मुकृप से वलवर्व, पिकवर, गुलाबी, सुन्दी, फलचेदक, तनाचेदक और सभी तरह की इली को कंट्रोल करती है तो आईए इसके साथ एफ़ेट, जैसेट, फियब, कीट वगेरे को कंट्रोल करता है यानि कहने का मतलब यह है रस चुषने वाली सेकेंड पेस्ट को भी कंट्रोल करता है और चबाने वाले किट को भी कंट्रोल कर लेता है जो मैंने क्रोप यानि फसल बताई है उस पर आप स्प्रे करेंगे काफी अच्छे रिजल्ट मिलेगे काफी उसके ही अंदाज में इंसेक को कंट्रोल कर पाएगा आईए बात करते हैं इसके डोज के बारे में जो मैं डोज बता रहा हूँ जो हम खुद स्प्रे करते हैं तो इतना डोज में काफी बेहतरीन रिजल्ट मिलता है मेटर ये नहीं करता है कि कमपनी कितना डोज बताती है जो हम लोग इस्प्रे करते हैं काफी बढ़िया रिजल्ट मिलता है सोल लिटर पानी में 25 से 30 एमेल का इस्प्रे करते हैं तो काफी बहतरीन रिजल्ट मिलता है यानि एक एकर की दर से स्प्रे करते हैं एक सो पचास से एक सो सित्य लिटर पानी में 240 से 300 एमेल स्प्रे करना चाहिए इसका जो प्राइस है जो 118 एमेल का 1650 रुपिय और 240 का जो प्राइस है 2000 से 2050 रुपिय के आसपास मिल सकता है डिजेस कंट्रोल की बात करते तो लगबग 25 दिनों के सम्थिंग हमारी क्रोप को इंसेक्ट से कंट्रोल करके रखता है FMC का बेने विया इंसेक्टिक साइट इसको आप खरपतवार ना सकते साथ और किसी भी इंसेक्ट के साथ नहीं स्प्रे कर सकते खास कर यदि आप इंसेक्ट के साथ मिश करके स्प्रे कर रहे हैं तो बेने विया का उतना रिजल नहीं मिल पाएगा जितना आपको रिजल चाहिए वीडियो को पुरा देखा उसके लिए थेंक्यू सो मच और वीडियो हमारा अच्छा लगा हो तो दिल से एक सस्क्राइब करते जाना